सो हे व्हाट्सअप गाइस तो कैसे हो आप सभी लोग? Welcome to the my channel. तो गाइस मैं आप सबके लिए लेकर आया हूँ एक नई वीडियो। तो बहुत से बंदे बोल रहे थे भाई अपनी sensitivity की वीडियो बनाओ, अपनी बेसिक Setting की वीडियो बनाओ। तो गाइस मैं आज आपके लिए लेकर आ चुका हूँ वो वीडियो। तो, तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले हम प्रोफाइल, रैंकिंग और केडी दिखा देते हैं आपको। तो गाइस चलो देख लेते हैं अपना केडी और रैंकिंग वगैरह। तो गाइस ये है मेरी प्रोफाइल और ये आउटफिट। अचीवमेंट पे चलते हैं। अचीवमेंट मेरे पास वेपन मास्टर और वेल लाइक्ड है ओनली। टीयर व्यू पे देख लीजिए और मैं हूँ टीयर व्यू में कॉन्करर पर। और ये है मेरा केडी 37.52 का केडी है। और गाइज मैं दिखाता हूँ कॉन्कर पे आपको कितने चिकन करने पड़ते हैं। देखो गाइज ये है हालत। कॉन्कर पे अगर एक भी चिकन छूटता है तो भाई आपका केडी माइनस होता है, प्लस आपकी रैंकिंग माइनस होती है। तो गाइज देख लो सारे चिकन हैं, बस बीच में दो मैच ख़राब थे। तो गाइज ये है हालत कॉन्कर पे। तो गाइज मैं आपको दिखा देता हूँ अपनी रैंकिंग। और देखो मैं रैंकिंग पे हूँ 94 पे। और गाइज आगे बढ़ने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। लाल सा बटन होगा, उस लाल से बटन को जरूर दबा देना और कमेंट में जरूर बताना कि गाइज वीडियो आपको किस तरह से हेल्प I और क्या आपको इस वीडियो में अच्छा लगा। इस अगली वीडियो में बनाऊंगा, अगली वीडियो के लिए भी तैयार रहना। और जिसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है बेसिक Setting और sensitivity के लिए। तो गाइस चलो वो चीज़ हम देख लेते हैं। तो गाइस पहले आती है बेसिक Setting और बेसिक Setting में आता है पहले एम असिस्ट के लिए। तो गाइस पहले आप एम असिस्ट क्लोज होता है, लाइट होता है, मीडियम होता है और हैवी होता है। तो गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप हैवी रखें, क्योंकि मैं भी हैवी चलाता हूँ। हैवी पे आपका एम इधर उधर नहीं जाता, एकदम स्टेबल रहता है और ये स्प्रे देने में भी काम आता है। तो गाइस और यह है block side warning. Block side warning को आप अनेबल ही रखें। ये आपको स्क्रीन पर दिखाता है कि कहाँ से पड़ रही है। और गाइस ये है बोल्ट एक्शन, इसको आप टैप पर रखें। और शॉटगन फायरिंग मोड जो है उसको भी आप टैप पर ही रखें। और तो गाइज अब आता है पीक एंड फायर। तो गाइज ये नॉर्मली सभी सभी लोग ऑन ही रखते हैं। तो गाइज आप भी अनेबल ही रखें, पीक एंड फायर को भी अनेबल और पीक एंड स्कोप को भी अनेबल। तो गाइज अब आता है peek option, tap to learn and hold to learn. तो गाइज बहुत से बंदे वो पूछते हैं इसके बारे में, तो आप टैप टू लर्न रख सकते हैं। तो गाइज स्कोप है, स्कोप को आपको होल्ड पर नहीं रखना है, होल्ड में बहुत दिक्कतें आती हैं। तो गाइज टैप पर आप रख सकते हो उसको। और यह है डिस्प्ले लेफ्ट फायर बटन, तो गाइज इसको ऑलवेज ऑन रखना है आपको, इससे कोई आपका दूर दूर तक नाता नहीं है। और जायरोस्कोप की बात करते हैं तो गाइस जायरोस्कोप की मैं sensitivity आपको आगे चल के दिखाता हूँ। आप जायरोस्कोप को ऑन कर सकते हो। अगर आप जायरो प्लेयर नहीं हो तो भाई बन जाओ भाई, बहुत बहुत फ़ायदे है उसमें। तो गाइस ओपन डोर आपको पता ही है, ये तो सब नॉर्मली रहता ही है। और ये है, आप जिसको भी रिजल्ट दिखाना चाहते हो नहीं दिखाना चाहते हो, ये आपके ऊपर है, अनेबल करो डिसेबल करो।
और ये तो आपको पता ही है। तो गाइज क्विक आइटम पे आता है और क्विक आइटम में आपको दिखाते हैं गाइज। क्विक आइटम को भी आपको क्लोज ही रखना है। क्विक आइटम में आप बहुत से बंदे बोलते हैं भाई ये नेट वगैरह कैसे करते हो, तुम्हारा नेट कैसा है, वो इससे ही होता है। आप क्लोज कर रखें इसको भी। और क्विक सेकेंडरी वेपन आपको पिस्टल वाली होती है, पिस्टल से आप वो होता है। और हिट मार्कर आप भी क्लोज रखें अगर आपके सर में दर्द नहीं होता है तो, मतलब ऑन रखें। तो गाइस आप बताएं कंट्रोल पे, तो पहले मैं थ्री फिंगर कंट्रोल दिखा देता हूँ जो कि भैया के हैं, और थोड़ा सा लाइट डार्क करके दिखा देता हूँ ताकि सब लोगों को दिख जाए ठीक से। तो आप कंट्रोल देख सकते हैं, ये हमारे कंट्रोल है। और फायरिंग बटन दिखा देते हैं, फायरिंग बटन भी मैं दिखा देता हूँ आपको। ये रहा फायरिंग बटन। फायरिंग बटन पता नहीं क्यों छुपा के रखते हैं भैया, बट कोई बात नहीं, वो उनकी हैबिट है। तो अब आते हैं गाइस अपने फोर फिंगर पे। फोर फिंगर गाइस मेरे हैं, तो आज देख लीजिए, थोड़ा डार्क करके दिखा देता हूँ। बहुत से बंदे कंट्रोल भी देखते हैं, अगर किसी ने फोर फिंगर नहीं किया तो आप यहाँ से कॉपी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बहुत हर एक पैनाई से बनाए गए हैं इन कंट्रोलों को, बहुत एक एक छोटी छोटी चीज़ देखकर, तो आप इनको भी कंट्रोल चूज़ कर सकते हो। तो इजी है कंट्रोल, ज़्यादा हार्ड नहीं है, इजी है। और गाइज ये बीच वाला तो इससे कोई दूर दूर तक आपका नाता नहीं है, ये बहुत ही कम लोग यूज़ करते हैं ना, इसका कोई यूज़ है, ठीक है। तो गाइज आप Graphic Settings पर आते हैं। Graphic Settings में आ, आपको रिकमेंड करूँगा आप स्मूथ एक्सट्रीम पर खेलें, ठीक है। स्मूथ आपके लिए बहुत बेस्ट रहेगा। और अल्ट्रा अगर आपके में एक्सट्रीम नहीं है तो अल्ट्रा आप कर सकते हो, बट अगर एक्सट्रीम रहता है तो आप एक्सट्रीम करके खेलो क्योंकि सिक्सटी एफ पी एस मिलता है। और मैं ज़्यादातर बैलेंस्ड और एच डी पे खेलता हूँ लाइव स्ट्रीम पे, क्योंकि ये सही ग्राफिक देता है। और कॉम्पिटिटिव में जब मैं क्या, जब कॉम्पिटिटिव या फिर टूर्नामेंट वगैरह में जाता हूँ तो मैं उसको स्मूथ कर लेता हूँ ताकि मेरा गेम लैग ना हो। और थोड़ा बहुत अब रिकॉर्डिंग भी करना पड़ता है क्योंकि अब भाई हर कोई बोलने लगता है, छोड़ो। तो गाइस ये था मेरा Graphic Settings. मैं ज़्यादातर एच डी में खेलता हूँ लाइव स्ट्रीम पे, क्योंकि लाइव स्ट्रीम में सब बोलते हैं भाई ग्राफिक थोड़ी क्वालिटी थोड़ी आपकी लो है, थोड़ा ये है वो है, तो इसलिए मैं ज़्यादातर एच डी पे खेलता हूँ। और अभी फ़िलहाल के लिए मैं बैलेंस कर लेता हूँ। तो गाइज ये है व्हीकल। व्हीकल में आपको बस यही रखना है नॉर्मली। तो नीचे आ जाते हैं हम पिकअप पे। तो पिकअप में गाइज आपको क्या करना है, पिकअप में सबसे नीचे अगर आपको नेड उठाने, ऑटोमेटिक नेड, बहुत से बंदे पूछते हैं ऑटोमेटिक नेड कैसे उठाते हो, तो गाइज ऑटोमेटिक नेड आप इस तरह उठा सकते हो। अपने इसको जीरो होगा आपका, फाइव कर दोगे तो आपका ऑटोमेटिक पाँच ग्रेनेड उठाएगा, ठीक है। स्टन भी आप एक कर दोगे तो एक, एक उठाएगा, अगर पाँच कर दोगे स्मोक तो पाँच स्मोक उठाएगा। तो आप यहाँ पे आके ऐसे कर सकते हो। और आप आते हैं गाइस स्कोप पे। स्कोप पे आपको नॉर्मली है, और ऑडियो में मैं ये ऑडियो रखता हूँ लाइव स्ट्रीम पे ताकि एको वगैरह ना हो, ठीक है। और तो सब नीचे नॉर्मली है ही। क्विक चैट अगर, अगर आपको चेंज करना है तो आप यहाँ से कर सकते हो, जो वहाँ साइड में आता है help, get in the car, search for vehicle, तो आप इनको चेंज कर सकते हो। और ये लैंग्वेज है, लैंग्वेज आपकी इंग्लिश रहती ही है। अब आ जाते हैं sensitivity पर, और sensitivity देखने से पहले हम सिक्स का स्प्रे देख लेते हैं।
तो गाइज़ आपने मेरा सिक्स एस का स्प्रे देख ही लिया होगा, और अगर आपको भी ऐसा करना है तो गाइज़ आपको जैरो सीखना पड़ेगा, और जैरो बहुत ही बहुत ही मेन चीज़ बोल सकते हो, क्योंकि जब आप विदाउट जैरो खेलते हो तो आपका एम उधर उधर चला जाता है जो आप थंब यूज़ करते हो, बट जैरो में ऐसा नहीं होता। तो गाइज़ कैमरा आपने sensitivity देख ही लिया ऊपर, यह है मेरा कैमरा जो कि आप स्क्रीन को घुमाते हो इधर उधर, ठीक है। और इसका भी नॉर्मली ये मेरा हाई पे है, आप यहाँ पे भी sensitivity देख सकते हो, no scope, red dot, two X, three X, four X, six X, eight X, ये सब मैंने हाई थोड़ा बहुत हाई किया हुआ है। ऊपर जो हाई का बटन होता है, पहले हाई का बटन दबा के ही फिर मेरा ये बनता है। और नीचे गाइज अब आता है एडीएस, और एडीएस में गाइज आपको रहता है कि जब आप स्कोप खोलते हो तो गाइज स्कोप के लिए मैं बताता हूँ गाइज, आप स्कोप खोलते हो तब एडीएस यूज़ करते हो, ये विदाउट जायरो के लिए बता रहा हूँ। आप विदाउट इसको अगर थोड़ा सा हाई कर लोगे तो आप जब नीचे पे स्वैप करते, नीचे स्वैप करते हो उसको तो आपका थोड़ा बहुत कंट्रोल होता है। पर जब अगर तुम इसे हाई कर लोगे तो बस तुम्हें वो जितना तुम पूरा घुमाते हो उसको तुम्हें थोड़ा सा घुमाना पड़ता होगा, ठीक है। तो आप इसको भी थोड़ा कर सकते हो। तो गाइस जायरो sensitivity, तो ये है मेरा फुल जायरो सेंसी, और थ्री एक्स मतलब नो स्कोप मेरा टू हंड्रेड है, और रेड डॉट वाला टू हंड्रेड, टू एक्स वाला टू हंड्रेड, और थ्री एक्स स्कोप वाला एक सौ सत्तर है, फोर एक्स वाला एक सौ दस, सिक्स एक्स वाला। तो गाइस मैं सिक्स एक्स के लिए आपको बता दूँ, जो मेरा फोर एक्स का है, फोर एक्स वो मेरा देखो स्नैपिंग के लिए था, पर अब ये मेरा स्प्रे के लिए होता है, मतलब एक सौ पचास, एक सौ साठ, एक सौ सत्तर ये मेरा स्प्रे के लिए होता है। बट जो मेरा स्नैपिंग के लिए होता है वो होता है मेरा एक सौ बीस, ठीक है। और सिक्स एक्स जो है मेरा, सिक्स एक्स आपके लिए वही है, मेरा स्नैपिंग के लिए एट, एट्टी रहता है। और जब मेरे को स्प्रे देना होता है, मतलब सिक्स एक्स फुल स्प्रे तो मैं देता ही नहीं हूँ, ठीक है। तो जब तो कहीं सबसे बड़ी चीज़ मैं बता दूं आपको, जो आपका थ्री एक्स होता है, ठीक है, थ्री एक्स की sensitivity सिक्स एक्स में यूज, यूज़ होती है फॉर your confirmation. जब आप सिक्स एक्स को हाफ कर ले, हाफ कर लेते हो थ्री एक्स पे, तो जो आपका सिक्स एक्स होता है ना वो हट जाता है, तो थ्री एक्स की सेंसी यूज़ होती है जो मेरा एक सौ सत्तर है। तो मैंने सिक्स एक्स को हाफ किया, ठीक है, तो जब मैंने उसे हाफ किया तो मेरा जो एक सौ सत्तर है थ्री एक्स वो यूज़ होगा उसमें, ना कि सिक्स एक्स की सेंसी यूज़ होगी। तो बहुत से बंदे बोलते हैं भाई सिक्स एक्स की सेंसी नहीं, सिक्स एक्स को आप हाफ करके चलाते हो तो थ्री एक्स की सेंसी पूछो, थ्री एक्स को फिर जितना आप कर लोगे तो सिक्स एक्स की सिक्स एक्स को हाफ करोगे तो वो अपने आप तुम्हारा सेट हो जाएगा। बहुत से बंदे क्या करते हैं सिक्स एक्स को हाई कर लेते हैं, थ्री एक्स एकदम वही सौ सौ रहता है। तो ये मेरा सिक्स एक्स मेरा स्नैपिंग के लिए है और थ्री एक्स जो है मेरा ये स्प्रे के लिए है। तो जब मैं थ्री सिक्स एक्स को हाफ करता हूँ तो मेरा ऑटोमेटिक सिक्स एक्स की सेंसी जो सिक्स एक्स की अलग हो जाती है और थ्री एक्स की मेरी सेंसी अलग हो जाती है। तो थ्री एक्स का मेरा सिक्स एक्स में यूज़ होता है। तो गाइस बस ये था और कुछ नहीं। तो गाइस आप भी सेंसी को यूज़ करके अच्छा गेम प्ले निकाल सकते हो और बहुत से बंदे अपनी भी सेंसी बना सकते हैं, जैसे कि ये मेरी खुद की सेंसी बनाई हुई है तो आप भी अपनी खुद की सेंसी बना के यूज़ कर सकते हो। तो गाइस मेरा ये पहला वॉइस ओवर है और इग्नोर करना अगर कुछ भी गलत वलत हुआ हो तो। अगर ये सेंसी आपके थोड़ी सी भी यूज़ आई हो या फिर आपको थोड़ा सा भी वीडियो पसंद आया हो तो भाई एक बार कमेंट में लिख के ज़रूर बताना कि हाँ भाई बढ़िया वीडियो है और अगली वीडियो बनाओ। तो गाइज़ मैं अगली वीडियो में मिलूँगा आपको जो कि एक गेम प्ले के साथ होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। लाइक कर देना गाइस, सब लोग सब्सक्राइब कर देना गाइस चैनल को और कमेंट जरूर करके ज़रूर बताना। बाय।